तो दोस्तों अगर आपके पास poco m three device है तो यहाँ पर poco m three के लिए ग्लोबल में Miui fourteen point zero point two point zero का नया अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। और दोस्तों इस अपडेट में आपको Miui thirteen देख मतलब एंड्रॉयड थर्टीन देखने को मिल रहा है। तो चलिए दोस्तों इसका थोड़ा रिव्यू करते हैं और जानते हैं कि क्या क्या नया चेंज आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों मैंने एक अपने टेलीग्राम के ग्रुप मेंबर से इसके स्क्रीनशॉट लिए हैं और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ Miui fourteen का ये देखो यहाँ पर लोगो तो आपको मिलेगा ही, और साथ ही साथ यहाँ पर दोस्तों आप एंड्रॉयड थर्टीन देख सकते हो। लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच मार्च का देखने को मिलता है। और दोस्तों यहाँ पर आपको चेंज लॉक्स में कुछ इस तरीके का चेंज लॉक्स देखने को मिलता है, देख सकते हो। यहाँ पर दोस्तों सर्च में आपको काफ़ी ज़्यादा सेटिंग्स क्रिप्सी और बहुत ही ज़्यादा एडवांस कर दी गई हैं, और वो कैसे की गई हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, इतनी अच्छी वीडियो है, अगर आपके पास poco m three device है तो उसके लिए Miui fourteen आ चुका है, तो एक अच्छी गुड न्यूज़ है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर पहली बार वीडियो देख रहे हो हमारी, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ हमेशा आती रहती हैं, update, news, tips and tricks, तो सब कुछ यहाँ पर आपको मिलता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं कि चेंज हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। तो सबसे बड़ा चेंज यहाँ पर देख सकते हो, ये है दोस्तों इसका सेटिंग सेक्शन, और ये सेटिंग सेक्शन है। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो आइकन्स वगैरह सब कुछ यहाँ से हो चुके हैं चेंज। और साथ ही साथ यहाँ पर देखो जो अबाउट सेक्शन होता है, जहाँ पर आपको सारे अबाउट से रिलेटेड, आपके फ़ोन से रिलेटेड जानकारी और फीचर्स वो सबसे ऊपर देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको जो नेटवर्क है, आपके नेटवर्क एंड कनेक्शन, वो यहाँ पर एक साथ देखने को मिलेंगे। बाकी जो डिस्प्ले वगैरह के ऑप्शन हैं वो यहाँ पर एक साथ देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर सारी चीज़ों को अरेंज कर दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर आप देखोगे ये है दोस्तों इसका सर्च। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैं स्क्रीन, तो यहाँ पर देखो ये है इसका सर्च सेक्शन, और यहाँ पर आप कुछ भी सर्च करते हो ना तो वो कुछ इस तरीके से आपको अब अलग अलग शो होगा, कुछ इस तरीके से। तो आप कोई भी सेटिंग सर्च करोगे तो इजीली सर्च कर पाओगे। और यही चीज़ अभी मेंशन की गई थी कि क्या क्या यहाँ पर चेंज हुए हैं जो सर्च वाला सेक्शन है उसमें। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखो आपको सुपर फोल्डर्स देखने को मिल जाते हैं, सुपर आइकन्स देखने को मिल जाते हैं और सुपर बिजेस्ट देखने को मिल जाते हैं। और जितने भी चीज़ यहाँ पर नहीं मतलब मिली होंगी अभी, वो एक दो अपडेट में फिर सब चीज़ फिक्स हो जाएंगी और उनका आप यूज कर पाओगे अपनी डे टू डे लाइफ में। इसके बाद यहाँ पर आपको देखो ये है एंड्रॉयड थर्टीन जो कि यहाँ पर poco m three में देखने को मिला है। यहाँ पर दोस्तों ये इसका नीचे तरफ देखोगे ये एडिशनल सेटिंग आपको दिखाई दे रही है। पहले यहाँ पर स्पेशल फीचर्स आपको देखने को मिलते थे जो कि यहाँ से हटा दिए गए हैं, इनको थोड़ा अंदर कर दिया गया है। एडिशनल सेटिंग यहाँ पर देखोगे, एडिशनल सेटिंग के अंदर ये तीनों स्पेशल फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं। अब स्पेशल फीचर्स के अंदर दोस्तों आपको मेमोरी एक्सटेंशन देखने को मिलेगा, और मेमोरी एक्सटेंशन में आप अब दो मतलब अगर आपके पास सिक्स जी बी वेरिएंट है तो आप लोग दोस्तों यहाँ पर अब ज़्यादा रैम एक्सपेंड कर पाओगे। देख सकते हो पहले एक ही ऑप्शन था टू जी बी का, अब थ्री जी बी और फाइव जी बी भी आ चुका है। अगर आपके पास फोर जी बी वेरिएंट है तो उसमें दोस्तों आपको एक जी बी, दो जी बी या तीन चार जी बी तक और तीन ऑप्शन और देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं हमारे स्लाइड बार का। तो स्लाइड बार यहाँ पर अब नीचे आपको गेम टर्बो और इसी के साथ वीडियो टूल बॉक्स वो दोस्तों यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो ये दोस्तों यहाँ पर शिफ्ट कर दिए गए हैं। अब अलग से आपको गेम टर्बो और वीडियो टूल बॉक्स दिखाई नहीं देगा, वो सेटिंग आप यहाँ से कर पाओगे। इसके अलावा ये है दोस्तों कंट्रोल सेंटर, जिसमें ज़्यादा कुछ चेंज नज़र तो नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ ये ट्रांसपेरेंट यहाँ पर हो गया है। तो दोस्तों ये दोस्तों कुछ चेंज थे जो को poco m three में आ चुके हैं और ये लेटेस्ट अपडेट यहाँ पर आया है। अगर आपका जो यहाँ पर poco m three device है तो अपडेट करके आप बताना कि आपको ये अपडेट कैसा लगा। आप मतलब यहाँ पर आपको पहले से स्मूथनेस मिली है, आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिला है या फिर पहले से ख़राब मिला है, बाकी कमेंट करके बता देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।